khushi boutique चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिजाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
मैं शर्मिला फगेड़िया, आप देख रहे हैं khushi boutique. आज हम plazo ki cutting करेंगे जो कि ऊपर की तरफ खींचता क्यों है। तो इसमें हम 38 इंच लंबाई का plazo cutting करेंगे और 40 इंच होगी इसकी कमर। तो इस कमर के नाप के हिसाब से हम इसका चौथा हिस्सा करेंगे। आपकी कमर जितने भी है चौथा हिस्सा कर लीजिए, जैसे 10 इंच हुआ। तो ये मैंने कपड़े को डबल फोल्ड करके रखा है। यहाँ पे मैं 10 इंच पे निशान लगाऊंगी और यहाँ पे मैं 2.5 इंच एक्स्ट्रा निशान लगाऊंगी। यहाँ पे मैं 10 इंच का आसन ले लेती हूँ इसका। और यहाँ से मैं 2 इंच एक्स्ट्रा ले लेती हूँ जांग। अब हमने जैसे यहाँ से ये जांग का निशान लगाया 14.5 इंच पे, तो इसका हम आधा निशान लगाएंगे यहाँ पे 7.25 इंच पे। जैसे ये 7.25 इंच हुआ, तो अब हम प्लाजो की लंबाई नाप लेते हैं। जैसे हमें 38 इंच का प्लाजो रेडी करना है तो हम यहाँ पे 2 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। 40 इंच पे हम ये निशान लगा लेंगे लंबाई का। अब जैसे हमने यहाँ पे 7.25 इंच का निशान लगाया तो यहाँ से भी मैं 7.25 इंच का निशान लगा लेती हूँ बीच का। इस निशान से हम पहुँचा लेंगे, जैसे आधा इस साइड और आधा इस साइड। यहाँ पे मैं 8 इंच पे निशान लगा लेती हूँ। यहाँ से जैसे हमने पोंचे का निशान लगाया तो इस निशान को हम यहाँ आसन वाले निशान से मिला लेते हैं ऐसे, और इस निशान को हम इस साइड जैसे यहाँ तक आसन हुआ तो यहाँ तक ही इस निशान को भी ऐसे ही तिरछा लगाना है। तो ये तो हमने प्लाजो के निशान लगाए और यहाँ पे मैं आसन की गोलाई बता देती हूँ आपको। जैसे 1 इंच पे हमें यहाँ पे गोलाई करनी है इस तरीके से, और यहाँ से 1 इंच हमें डाउन करना है। ये फ्रंट पार्ट है इसीलिए ये डाउन हमें फ्रंट पार्ट में ही करना है, थोड़ा सा तिरछा लेके। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हम बैक पार्ट किस तरीके से कटिंग करेंगे। तो ये तो फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई। अब मैं आपको बैक पार्ट की कटिंग बताऊंगी कि जैसे हमने कपड़े को दोबारा से डबल फोल्ड कर लिया है और इसके ऊपर हम फ्रंट पार्ट को रखेंगे ऐसे। तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि प्लाजो ऊपर की तरफ खींचे ना। ये तो फ्रंट पार्ट है और ये पीछे वाला बैक पार्ट है, तो इसको हम यहाँ साइड से एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे और ऊपर से हम दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे यहाँ से। तो ये वाला निशान जो है यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, इसको इस तरीके से लगाएंगे ऐसे, जैसे हमने पहले लगाया था। यहाँ से तो एक इंच का निशान है ये, और यहाँ से आधा आधा इंच का निशान होगा। नीचे से बराबर रहेगा और यहाँ तक ये निशान बराबर रहेगा। अब देखिए आसन बताती हूँ मैं, पीछे का आसन जैसे डेढ़ इंच और एक्स्ट्रा लेना है और इस निशान को हम ऐसे तिरछा करके इस तरीके से मिलाएंगे। यहाँ से जैसे ये चौदह इंच है तो यहाँ से हम ढाई इंच एक्स्ट्रा लेंगे यहाँ तक, और इस निशान को हम ऐसे ऊपर तक लेके जाएंगे ऐसे गोलाई करके। और यहाँ से जैसे दो इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है, इस निशान को हम ऊपर की साइड तिरछा लगा लेंगे ऐसे। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे और इस कटिंग के बाद मैं आपको बताऊंगी कि प्लाजो ऊपर की तरफ खींचता क्यों है, आप इसमें किन चीज़ों का ध्यान नहीं रखते इसलिए प्लाजो ऊपर की तरफ खींचता है। ये तो plazo ki cutting हो गई। अब मैं आपको बता देती हूँ इम्पोर्टेंट बात कि जैसे हम यहाँ से एक्स्ट्रा रखें डेढ़ इंच, यहाँ से ढाई इंच और यहाँ से तीन इंच एक्स्ट्रा हो गया है और यहाँ से एक इंच, यहाँ से आधा इंच और बाकी की कटिंग बराबर। इन बातों का ध्यान रखें तो प्लाजो ऊपर की तरफ खींचेगा नहीं। अब हम पॉकेट कटिंग करेंगे।
तो पॉकेट की लंबाई मैंने रखी है चौदह इंच और पॉकेट की चौड़ाई मैंने रखी है छः इंच। अब हम पट्टी कटिंग कर लेंगे। ये बेल्ट पट्टी हुई और ये प्लास्टिक पट्टी हुई। तो इसकी लंबाई आप अपने प्लाजो के हिसाब से ले लीजिए और इसकी चौड़ाई रहेगी चार इंच। इस तरीके से पट्टी कटिंग होगी और ये पॉकेट कटिंग होगी और ये हुआ प्लाजो। Plazo cutting में ध्यान रखने वाली बात यह है कि आप लाइक का बटन ज़ोर से दबाओगे तो आपका plazo cutting कभी ख़राब नहीं होगा और कभी ऊपर की तरफ खींचेगा नहीं। video पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगले video में।